हाय फ्रेंड्स, आज मैं एक एंटासिड कैप्सूल का रिव्यू करने जा रहा हूँ। ब्रांड नेम की अगर मैं बात करूँ तो Peptard L capsule SR brand name से यह मार्केट में उपलब्ध होता है। Indchem health care specialities private limited के द्वारा इसका प्रोडक्शन किया जाता है। कंपोजिशन के रूप में इसमें levosulpiride 75 mg और rabeprazole 20 mg की मात्रा में उपलब्ध होता है। कीमत की अगर बात की जाए तो 10 कैप्सूल का एक स्ट्रिप मार्केट में टू फोर्टी एट रुपीज़ का उपलब्ध होता है। फ्रेंड्स, वैकल्पिक ब्रांड्स की अगर मैं बात करूँ तो इनलिवा कैप्सूल जिसे एबट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, रेबोनिक प्लस कैप्सूल जिसे एरिस लाइफ साइंसेज लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, बेलोज एल कैप्सूल जिसे टोरेंट फार्मास्यूटिकल लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, नियोप्राइड टोटल कैप्सूल जिसे इंटास फार्मास्यूटिकल लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है और रेजो एल कैप्सूल जिसे डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरीज लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। फ्रेंड्स, ये कुछ ऐसे वैकल्पिक ब्रांड्स हैं जो इस मेडिसिन के न मिलने की स्थिति पर भी आप परचेज करके सेम इफेक्ट को प्राप्त कर सकते हैं। आइए फ्रेंड्स, अब देखते हैं इसकी कुछ प्रमुख इस्तेमाल के बारे में। तो फ्रेंड्स, इस कैप्सूल का इस्तेमाल गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लेक्स डिसीज़ यानी एसिड रिफ्लेक्स को कम करने के लिए, इंटेस्टिनल अल्सर के निदान के लिए एवं इरिटेबल बॉवल सिंड्रोम से निपटान के लिए इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। ये सारी कंप्लेंट्स क्या होती हैं आप मेरे चैनल पर चेकआउट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में देखते हैं। तो नींद का आना, कमजोरी जैसा लगना, चक्कर आना, दर्द होना, मिचली आना, पेट में दर्द होना, दस्त का लगना, पेट में गैस बनना, कब्ज होना और सिर दर्द होना इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं। इस मेडिसिन को इस्तेमाल कैसे करना चाहिए? तो फ्रेंड्स, जैसे ऑलमोस्ट हर वीडियो में मैं बताता हूं कि मेडिसिन को डॉक्टर के द्वारा निर्धारित खुराक और अवधि के अनुसार इस्तेमाल करना चाहिए। इसे साबुत निगलना चाहिए, चबाना, कुचलना, तोड़ना या पीसना नहीं चाहिए। कैप्सूल को खोलकर उसके पाउडर का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इस मेडिसिन को जनरली खाली पेट के लिए रिकमेंड किया जाता है। आइए फ्रेंड्स, अब देखते हैं यह मेडिसिन कैसे कार्य करती है। तो फ्रेंड्स, यह मेडिसिन दो मेडिसिन के कॉम्बिनेशन होता है, जैसा मैंने पहले भी आपको बताया है। इसमें लिवोसल्प्राइड और rabeprazole पाया जाता है। levosulpiride एक प्रोकाइनेटिक मेडिसिन होती है जो शरीर से निकलने वाले एसिटिलकोलिन की मात्रा को बढ़ा देती है। यह आपके स्टमक और इंटेस्टाइन के मूवमेंट को बढ़ाता है। साथ ही साथ रिफ्लेक्स की जो एक्टिविटी होती है यानी आपके फूड पाइप में एसिड के जाने की प्रक्रिया को कम कर देता है। साथ ही साथ rabeprazole एक प्रोटॉन पंप इनहिबिटर होता है जो आपके शरीर में निकलने वाले एसिड की मात्रा को कम कर देता है, जिसके कारण आपके शरीर में होने वाले indigestion या अल्सर जैसी स्थिति से आपको रिलीफ मिलता है और आप अपने लक्षणों में राहत महसूस करते हैं। फ्रेंड्स, अगर इसके कुछ स्पेसिफिक स्पेसिफिक फीचर्स की मैं बात करूं तो इस मेडिसिन का जो लॉन्ग टर्म होता है वह आपकी हड्डियों को कमज़ोर करता है। इसलिए अगर आप लंबे समय तक इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको साथ में कैल्शियम का इस्तेमाल करना चाहिए। साथ ही साथ विटामिन डी भी आपको लेना चाहिए ताकि आपको कैल्शियम की कमी से न जूझना पड़े। इसके अलावा आपको इस मेडिसिन के इस्तेमाल करने के दौरान अल्कोहल का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अगर आपको इस मेडिसिन को लेने के दौरान वाटरी डायरिया होता है, फीवर होता है या पेट में दर्द होता है तो आपको अपने डॉक्टर से इस बारे में उचित परामर्श अवश्य करना चाहिए। अगर आप गर्भावस्था या स्तनपान करा रहे हैं तो डॉक्टर के एडवाइस के बाद ही मेडिसिन का सेवन करना चाहिए।
इस मेडिसिन को अगर आप किडनी डिसीज़ या लीवर डिसीज़ का सामना कर रहे हैं तो सावधानीपूर्वक इस मेडिसिन का इस्तेमाल करना चाहिए। अपने डॉक्टर से इस विषय में परामर्श अवश्य करना चाहिए। फ्रेंड्स, ये सारा विवरण केवल आपकी जानकारी के लिए है। किसी भी स्थिति में इस वीडियो का इस्तेमाल किसी भी मेडिसिन के उपयोग के लिए ना करें जब तक आपके डॉक्टर ने आपको सजेस्ट न किया हो। सिर्फ वीडियो के आधार पर मेडिसिन का इस्तेमाल करना घातक हो सकता है। यह किसी डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन का सब्सटीट्यूट नहीं है। अतः आपसे अनुरोध है कि मेडिसिन का इस्तेमाल डॉक्टर के एडवाइस के बाद ही करें। फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। किसी अन्य अच्छे टॉपिक के साथ बहुत जल्दी आप तक फिर उपस्थित होता हूँ। तब तक के लिए गुड बाय। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।